सब्सक्राइब किजिए जीकेफेक्ट्स चैनल को और बेल आइकोन दबाई लेटेस्ट अपडेट्स पने के लिए नमस्कार दोस्तों मैं हूँ एडी चलिए आज का वीडियो शुरू करते है हमारे ग्रह धर्ती में जीवन का उत्पत्ती हुआ था लगबग 3.5 बिलियंड यार पहले उस समय जीव केवल एक ही कोशिका का हुआ करते था धिरे धिरे समय के साथ साथ और उन्नत और बिक्षित जीव बनने लगा प्रोटोजोव, पौरीफेरा, नीडारिया, टीनोफोरा ऐसे धिरे धिरे भीक्सित होते होते हाखर में आया मैमेल्स या स्तंधरी जीव मैमेल्स में सबसे भीक्सित रूप है इंसान और हम गर्ब से बोल सकते हैं कि स्रिस्टी का या विकास का सबसे उन्नत जीव हम लोग है और हमारे शरीर भी बाकि सब जीव से उन्नत है चलिए इस भीडियो के माध्यम से हम लोग हमारे शरीर के बारे में 25 नोन अन्नोन फैक्ट जानेंगे जो आप सोते हैं तो आपका दिमाग कभी-कभी जागे हुए कंडिशन से ज़्यादा एक्टिव रहता है आपको मालूम है कि हमारा आँख भी जरसल दिमाग का हिस्सा है और आँख में जो कॉर्णिया होता है उसमें कोई ब्लड भैसल नहीं होता ये डाइरेक्टली हवा से ऑक्सिजन लेता है इभी में, इंटरनेट में या फोटो में आप इंसने दिमाग को जरूर देखे होंगे लेकिन कि आपको मालूम है कि दिमाग में जिनने सारे रिंकल्स है अगर उस सब को सीधा कर दिया जाए तो दिमाग का साइज एक पीतों को भर की तरह होगा और वो हम लोग का खोपड़ी के अंदर कभी नहीं समाएगा जब हम लोग कोई चीज याद रखते हैं तो वो हम लोग का दिमाग की मेमोरी में स्टोर रहता है कुछ हद तक आपका मोबाइल का चिप या कॉंप्यूटर के हाट डिस्क की तरह अगर हम लोग अपना दिमाग के मेमोरी का टोटल कैपसिटी को नापी तो लगबग वो फोर टेरावाइट का होगा ऐसा कोई भी नहीं होगा जो सबना नहीं देखता है जो सबना हम लोग रात में देखते है नींद खुलने के बाद 90% हम उसको भूल जाते है हमारी जो स्कीन है वो हमारे सारे अंग और तंत्र को बाहर के बातावरन से सुलक्सिद रखता है लेकिन क्या आपको मालूम है कि हमारे सरीर हर साल लगबख 4 किलो पुराना स्कीन का सेल को रिजेक्ट करता है और उसके जगा नया सेल बाता है हमारे बिश्तर बर जो डस्ट मिलता है वो जादा तर मरा हुआ स्कीन सेली होता है कोई भी चीज गरम है या ठंडा है ये देखने के लिए हम लोग उसको उंगलियों से चूके उसका टेंपरिचर फिल करते है लेकिन क्या आपको मालूम है हम लोगा होट याने लिप्स हमारे उंगलियों से लगबख 100 गुना ज़्यादा सेंसिटी होता है हमारे स्कीन में हमेशा नया सेल्स बनते रहते है अग बुराने और बुड़े सेल्स रिजेक्ट होके स्कीन से अलग हो जाते है इस प्रोसेस में हम लोग अपना जीवल कार में लगबख 1000 बार अपने स्कीन को बदलते रहते है हाथ के उंगलियों के नाखुन, पैरों के उंगलियों के नाखुन से लगबख 4 गुना तेज बढ़ता है हमारे बोडी का सबसे भारी ओर्गन कौन सा है दिमाग, स्टॉमाग, पैर, हाथ ये सब कुछ है हमारे बोडी का सबसे भारी ओर्गन है हमारे skin जो total body weight का 15% है अगर आपका weight 50 kg है तो आपका सरीर में लगबग 7.5 kg कली skin है एक औसत आदमी का heart अपना जीवन काल में लगबग 3 billion बार से भी ज़्यादा बार धड़कता है हमारे heart दरसल एक blood का pump है जो हमारे सरीर के हर एक जगा में blood को पहुचाती है लेकिन क्या आपका मालूम है कि blood दिन में लगबग 1000 बार अपना सरीर के चक्कर काटती है हमारे दिल को अगर हमारे सरीर से बाहर निकाल दिया जाए तो भी ये जिन्दा रह सकता है और beat कर सकता है बस इसको oxygen युक्त blood मिलते रहना चाहिए एरफोन यूजगर के music कौन नहीं सुनता लेकिन कि आपको मालूम है जो आप music सुनते है तो music के beat के साथ आपका heart beat भी sync कर सता है हर साल कई आदमी heart attack के वज़े से मरता है लेकिन कि आपको मालूम है कि ज़्यादातर heart attack सोंबार यानि Monday को ही होता है और ऐसा क्यों होता है आप comment करके जरूर बताई है इभी में सार्क का दाथ को कौन नहीं देखा है लेकिन कि आपको मालूम है एक इनसान का दाथ भी सार्क का दाथ जिदना ही मर्जबूत होता है एक इंसान चाहे कि इतना भी पदला हो उसका सरीर में भी फैट हो सकता है लेकिन कि आपको मालूम है ये एक इंसान के सरीर में इतना फैट होता है कि उससे साथ भी सावून बन सकता है जिनके आखे नीला रंखा होता है वो normally काले या भुरे आख वाले इनसान से ज़यदा सैंसिटी होता है आपको मालूम है कि हमारे स्किन एक बहुती हल्का रोशनी छोड़ता है यह रोशनी जिना हल्का होता है कि हमारे आख से वो नहीं दिखता है एक इंसान को अगर खाना नहीं दिया जाए तो वो कहीं हपतों तक जिंदा रह सकता है लेकिन अगर एक इंसान को सोने या नीद में जाने नहीं दिया जाए तो वो दस दिनों के अंदर ही मौत को प्राप्त कर लेगा क्यों आपको मालूम है कि आपका इंटेस्टाइन के लंबाई लगबग तेज भीड है और ये पेत के अंदर मुड़ा हुआ कंडिसन में रहता है आपका सरीर में कई सरे औरगन पेयार या जुड़मा में रहता है जैसे कि आँख, किड्ने, इत्यादी ये सब अगर सिंगल भी रहे तो भी आप जिंदा रह सकते हैं क्या आपको मालूम है आप सांस लेते टाइम खाना को निगल नहीं सकते लेकिन एक बच्चा जो साथ महीने से ज़्यादा चोटा है वो ये काम कर सकता है हमारे स्टॉमाप के अंदर एक एसीड निकलता है जो खाना में रहे किड़ानू सबको मार देता है लेकिन क्या आपको मालूम है कि ये एसीड इतना तेज है कि धातू को भी बिगला सकता है हमारे सरीर में लगबग सब जगा नासों से घिरा हुआ है लेकिन क्या आपको मालूम है कि सारा नस अगर निकाल के एक के साथ एक जोड दिया जाए तो लगवग एक लाग माईल से भी ज्यादा लंबा होगा दोस्तो अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगे तो लाइक कर दीजिए चैनल को सबस्क्राइब कर दीजिए और बगल में बेल आइकोन को जरूर दवाएगा धन्यवाद झाल